हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे एपिसोड नंबर फोर में। इस podcast में आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं mindfulness और meditation के बारे में, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण बात हम करने वाले हैं vipassana meditation के बारे में। अगर आपने vipassana meditation के बारे में अभी तक नहीं सुना है तो आज आपको इस podcast के थ्रू जानने को मिलेगा। आशा करता हूँ ये podcast आपको पसंद आएगा और अपने दोस्तों तक इस podcast को ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे उन्हें भी ये meditation की हेल्प मिल सके, क्योंकि आज के दौर में meditation ही एक ऐसा ज़रिया है जिससे हम अपने mindfulness एक्टिविटीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम इस एपिसोड में बात करेंगे vipassana ध्यान के बारे में। vipassana एक बहुत पुरानी और प्राचीन meditation टेक्निक है जो हमें अपने थॉट्स, इमोशंस और सेंसेशंस को समझने में मदद करती है। vipassana ध्यान एक mindfulness बेस्ड meditation टेक्निक है जिसमें हमें अपने प्रेजेंट मोमेंट में फुल्ली फोकस्ड रहना होता है। हमें अपने थॉट्स, इमोशंस और सेंसेशंस को ऑब्जर्व करते हैं बिना उनमें किसी जजमेंट या अटैचमेंट के। हम यहाँ पे सिर्फ अपने ब्रीदिंग प्रैक्टिस को इम्प्रूव करते हैं, अपनी ब्रीदिंग को समझते हैं, फॉलो करते हैं। vipassana ध्यान अगर आपको नहीं पता है और vipassana का नाम आपने अगर पहले इससे पहले नहीं सुना है तो इसके बारे में जस्ट बेसिक आपको इन्फॉर्मेशन मैं बता देना चाहता हूँ। vipassana ध्यान gautam buddha ने प्रचारित किया था और ये टेक्निक 2500 साल पुरानी है। ये जी हाँ दोस्तों, ये टेक्निक कोई आज की टेक्निक नहीं है, ये 2500 साल पुरानी टेक्निक है जो gautam buddha ने, जो कि आपने सभी नाम सुना होगा gautam buddha का, तो इस टेक्निक को आजकल बहुत सारे लोग फॉलो कर रहे हैं क्योंकि इसका बहुत सारा फ़ायदा है। vipassana ध्यान करने से हमारे माइंड को समझने में मदद मिलती है और अपने इमोशंस और थॉट्स को कंट्रोल करने में समर्थ होते हैं। इस meditation टेक्निक को करने के लिए हमें एक पीसफुल और स्केड्यूल्ड जगह होनी चाहिए जहां पर हमारा कंसंट्रेशन और फोकस बना रहे। हम अपने ब्रीथ को नेचुरल तरीके से ऑब्ज़र्व करते हैं। यहाँ ऑब्जर्वेशन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। आप अपनी ब्रीथ को, अपनी सांसों को ऑब्ज़र्व करना ये एक बहुत बड़ा एक समझ लीजिए टफ टास्क ही है, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट टास्क इसमें यही है और सबसे पहला टास्क यही होता है vipassana meditation में, जिसे आनापाना कहा जाता है। अगर जिसने भी मैं vipassana meditation किया होगा उसे पता होगा, पहला स्टेप उसमें आनापाना होता है। आनापाना ब्रीदिंग प्रैक्टिस ही है जिसमें हम अपनी सांसों को ऑब्जर्व करते हैं। आप यकीन मानिए, आप एक मिनट भी अपनी सांसों को ठीक तरह से ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे, आपका ध्यान भटक जाएगा।
और ऐसा ही होता है। हम आम ज़िंदगी में इतने ज़्यादा भटके हुए हैं कि आपको इस बात का अंदाज़ा भी नहीं होगा कि आप एक मिनट भी ऑब्ज़र्व कर नहीं कर पाएंगे। आपका ध्यान कहीं ना कहीं चला जाएगा, कुछ ना कुछ पिक्चर्स आपके दिमाग में घूमने लगेगी, कहीं ना कहीं और दिमाग लग जाएगा आपका, कहीं ना कहीं ध्यान आपका कहीं और चला जाएगा। तो इसी चीज़ को हमें इम्प्रूव करने के लिए, हमारे फोकस को इम्प्रूव करने के लिए हम ये टेक्निक की शुरुआत करते हैं आनापाना से। आनापाना करने के बाद इसका नेक्स्ट स्टेज जो होता है vipassana, जिसमें सेंसेशंस को, हमारे बॉडी में जो भी सेंसेशंस होते हैं, जिस भी तरीके के सेंसेशंस होते हैं, उसको नेचुरली ऑब्जर्व करते हैं। उसमें और कुछ नहीं, उसमें कुछ जोड़ते नहीं है, उसमें कुछ भी चेंजेस हम नहीं फील करते, जस्ट उसको ऑब्जर्व करते हैं। जो भी हमारे फील में, बॉडी में सेंसेशंस आपको फील हो रहे हैं, उसे हम फील करते हैं। अगर आपने sn goenka यानी सत्यनारायण goenka जी का नाम आपने नहीं सुना है तो मैं आपको बता दूं कि सत्यनारायण goenka जी म्यांमार में उनका जन्म हुआ था और सत्यनारायण goenka जी के द्वारा ही vipassana meditation को इतने लोगों ने जाना है वर्ल्ड वाइड। सत्यनारायण goenka जी के थ्रू काफ़ी लोगों को ये vipassana meditation की विद्या या टेक्निक लोगों तक पहुंच पाई है और हम उनके काफ़ी आभारी हैं। ये meditation टेक्निक को मैंने खुद भी फॉलो किया है। ये टेन डेज़ का कोर्स आपको इनिशियली करना ज़रूरी होता है। अगर आपने कभी नहीं गए हैं ये, तो अपने कीमती दस दिन एक बार निकाल के देखिए, आपको इससे बेटर एक्सपीरियंस अपनी लाइफ में आपको कभी नहीं हुआ होगा। ये मेरी गारंटी है। आपको जब अपने फ़ोन से दस दिनों तक दूर रहना होगा, आपको दस दिनों तक किसी से बात नहीं करनी होगी, आप पचास लोगों के साथ एक साथ बैठ के meditation कर रहे होंगे पर आँख से आँख नहीं मिलेगी किसी एक दूसरे की, आपको किसी से बात नहीं करनी होगी, तब आपको एक अलग एहसास होने लगेगा। आपको एक ऐसी पीसफुल इन्वायरमेंट में रहना होगा दस दिन जहां आप सबसे कट चुके होंगे, वो एक अलग ही एहसास होगा। ये आपको वो टेन डेज़ के कोर्स को करने के बाद ही पता चलेगा। सो mindfulness बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारे डेली लाइफ में, काफ़ी महत्व रखता है। हम अपने अगर दिमाग को ठीक तरह से फोकस नहीं रखेंगे तो वो इधर उधर भटकता ही रहेगा और कुछ ना कुछ सोचता रहेगा, हम इधर उधर कुछ भी सोचते रहेंगे। तो हमें इसे चेंज करने की ज़रूरत है, हमारे माइंड के हैबिट पैटर्न को चेंज करने की ज़रूरत है, जिससे हम vipassana meditation की हेल्प से बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने आज इस एपिसोड में vipassana ध्यान के बारे में बात की। vipassana एक बहुत ही पावरफुल meditation टेक्निक है जो हमें अपने माइंड को समझने में मदद करती है और हमारे ओवरऑल वेलबींग को इम्प्रूव करती है। अगर आप भी अपने माइंड को शांति रखना चाहते हैं।
तो vipassana ध्यान एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। ये vipassana टेक्निक आप ऐसा ना सोचें कि सिर्फ आप आ, कोई एक meditation टेक्निक में ही आप फंसे रह जाएंगे। meditation हमारे डेली लाइफ का पार्ट होना चाहिए, आप चाहे फाइव टू टेन मिनट्स ही क्यों ना करें। हमने पिछले एपिसोड में भी बात की थी कि mindfulness और meditation हमारे फिज़िकल एक्टिविटी में किस तरह से हेल्प करते हैं, तो उसी का एक पार्ट हम कंटिन्यू करते हुए ये बता रहे हैं कि mindfulness को इम्प्रूव करने के लिए हमें meditation की ज़रूरत है। उसका एक पार्ट vipassana भी है जिसे आप फॉलो कर सकते हैं, जिससे आपकी ओवरऑल वेलबींग जैसे जैसा कि मैंने कहा आप इम्प्रूव करेंगे। अगर आपको ये podcast पसंद आया हो तो अपने दोस्तों तक शेयर करें और उन्हें बताएं कि vipassana meditation क्या है। अगर आप अभी तक नहीं जानते थे तो कमेंट करके बताएं कि आपने क्या जाना। आप खुद से सर्च करें, यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं और कहीं किसी फ्रेंड से पूछ सकते हैं जिसने vipassana meditation का कोर्स अभी तक किया है। आपको अगर आप किसी फ्रेंड से पूछेंगे तो शायद वो आपको इतना बेहतर बताए, शायद कोई और फ्रेंड आपको या यूट्यूब ना बता पाए। अगर आपको ये podcast पसंद आया हो तो हमारे podcast को लाइक करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। Thank you. हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट एपिसोड में, एपिसोड फाइव में, संडे को। Thank you.